Hello everyone, good morning and welcome to ambitiousbaba.com. We are back with our daily current affairs. तो चलिए जानते हैं फर्स्ट एंड Second November के current affairs क्या हैं। इसके अलावा अगर आपने हमारा weekly revision current affairs class miss किया है तो ऊपर आई बटन में उसका लिंक है, वहाँ से आप उसे चेकआउट कर सकते हैं। और आज की क्लास का पीडीएफ का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं आज के क्वेश्चंस की ओर। पहला सवाल, इनमें से किस राज्य में पीएम मोदी ने आरोग्य वन और सरदार पटेल जूलॉजिकल पार्क का उद्घाटन किया है? पांच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए, the answer is D Gujarat. हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी जी ने गुजरात में आरोग्य वन और सरदार पटेल जूलॉजिकल पार्क का उद्घाटन किया है। तो प्रधानमंत्री जी दो दिन के दौरे पे हैं in the state of Gujarat और इस वर्ष यानी कि थर्टी फर्स्ट अक्टूबर 2020 को सेलिब्रेट की गई है one forty fifth birth anniversary of Sardar Vallabh Bhai Patel. Bharat को यूनाइट करने में सरदार वल्लभ भाई पटेल का बहुत बड़ा योगदान रहा है, क्योंकि उन्होंने जितने भी प्रिंसली स्टेट्स थे भारत में उन्हें रिक्वेस्ट किया और उन्हें बताया कि कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है हमें एक साथ यूनाइट होना। और उन्हीं के सम्मान में केवड़िया गांव के पास 182 मीटर लंबा स्टैचू ऑफ यूनिटी बनाया गया है। और सरदार वल्लभ भाई पटेल को आयरन मैन ऑफ इंडिया के नाम से भी जाना जाता है। चलिए जानते हैं डिटेल्स। तो हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने आरोग्य वन का उद्घाटन किया है इन केवड़िया गुजरात, और ये किया गया है आफ्टर the Ekta Diwas celebration. तो हमने आपको बताया है कि 31 अक्टूबर 2020 को सेलिब्रेट किया गया है one forty fifth birth anniversary of Sardar Vallabh Bhai Patel, और उन्हीं के सम्मान में राष्ट्रीय एकता दिवस सेलिब्रेट किया जाता है हर वर्ष। तो प्रधानमंत्री मोदी जी ने उसके अलावा सरदार पटेल जूलॉजिकल पार्क का भी उद्घाटन किया है, जिसे पॉपुलरली केवड़िया में जंगल सफारी के नाम से भी जाना जाता है। और इसके साथ साथ उन्होंने एकता मॉल का भी उद्घाटन किया है। तो चलिए बात कर लेते हैं। तो आरोग्य वन जो जिसका उद्घाटन किया गया है वो काफ़ी ज़्यादा वैल्यूएबल है मेडिसिनल पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि यहाँ पर 380 स्पीशीज़ के जो प्लांट्स हैं उनकी 5 लाख सैपलिंग्स लगाए गए हैं ताकि उन्हें प्रिजर्व किया जा सके। और इसका मकसद यही है कि ये भारत को मदद करेगा प्रिजर्व करने में अपने ट्रेडिशनल प्लांट स्पीशीज़ को, और उसके साथ साथ उनकी एप्लीकेशन में भी मदद करेगा। तो भारत की जो डाइट है वो Full of green leafy vegetables है, फ्रूट्स आते हैं इसमें, pulses, grains, milk and eggs आते हैं। और इसके साथ साथ जो पुराने ट्रेडिशनल हर्ब्स हैं वो भी इसमें नेचुरली ऐड किए गए हैं ताकि जो ह्यूमन है, लिविंग बींग्स हैं, उनके जो खाने का टेस्ट उसे और ज़्यादा एनहांस किया जा सके। और इसके अलावा जो ये ट्रेडिशनल जड़ी बूटी है, इनके जो मेडिसिनल वैल्यूज़ हैं वो भी ह्यूमंस तक पहुंचाए जा सके। तो इसे प्रिजर्व करने में आरोग्य वन का बहुत बड़ा योगदान है। इसके अलावा आरोग्य वन में जो कैफेटेरिया है वो भी आयुर्वेदिक फूड ही सर्व करेगा वहाँ पे जो भी विजिटर्स हैं। तो आरोग्य वन है वो सत्रह एकड़ की ज़मीन है उस पर स्प्रेड किया हुआ है, जिसमें वहाँ पे कैफेटेरिया है, लोटस पॉन्ड है, इसके साथ साथ वहाँ पर योगा और मेडिटेशन सेंटर्स भी हैं। अब हम बढ़ते हैं टुवर्ड्स एकता मॉल। तो ये जो एकता मॉल है यहाँ पर भारत के अलग अलग राज्यों से जितने भी हैंडलूम और हैंडीक्राफ्ट्स हैं वो यहाँ पर डिस्प्ले किए जाएंगे और वहाँ पे जो विजिटर्स हैं वो इसे परचेज कर सकते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं गुजरात के बारे में। गुजरात का कैपिटल है गांधीनगर। गुजरात के गवर्नर का नाम है आचार्य देवव्रत और गुजरात के मुख्यमंत्री का नाम है विजय रूपानी। चलिए बढ़ते हैं दूसरे क्वेश्चन की ओर। दूसरा सवाल, ग्रामीण भारत के लिए शिक्षा की वार्षिक स्थिति यानी कि A S E R twenty twenty में इनमें से किस राज्य ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया है? पांच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए the answer is B Kerala. Kerala ने टॉप किया है in the annual status of education report 2020 for rural India. चलिए जानते हैं डिटेल्स। तो जो annual status of education report यानी कि A S E R for rural India वो रिसेंटली रिलीज किया गया था by the autonomous research and assessment unit जिसका नाम है प्रथम एजुकेशन फाउंडेशन। तो प्रथम एजुकेशन फाउंडेशन ने हाल ही में जो एसर रिपोर्ट है उसे रिलीज किया था फॉर रूरल इंडिया और इस बार का जो सर्वे है वो फ़ोन कॉल्स के माध्यम से कंडक्ट किया गया था। तो इस सर्वे में 26 स्टेट्स एंड 4 यूनियन टेरिटरीज को इन्वॉल्व किया गया था, जिसमें उन्होंने बावन हज़ार दो सौ सत्ताईस घरों में सर्वे किया था और इसमें 59,251 चिल्ड्रन जिनकी एज ग्रुप है बिटवीन 5 टू 16 इयर्स उन्हें सर्वे किया गया था फ़ोन कॉल के माध्यम से। इसके अलावा 8,963 टीचर्स एंड प्रिंसिपल्स को भी सर्वे में इन्वॉल्व किया गया था। तो चलिए अब बात करते हैं इस रिपोर्ट के अवार्ड्स की। तो इसमें सबसे पहला स्थान हासिल किया है केरला ने, उनकी रैंकिंग रही है 94.3%। उसके अलावा पंजाब की जो स्कोर है वो है 88%, हिमाचल ने स्कोर किया है 90% और हरियाणा ने स्कोर किया है 82.3%। तो इनमें से इतने बच्चों के पास स्मार्टफोन एक्सेस है। इसके अलावा उन्होंने ये बात पे भी हाईलाइट किया है कि 20% जो बच्चे हैं ग्रामीण इलाकों में उनके पास कोई एक्सेस नहीं है टू टेक्स्ट बुक्स।
और ईस्टर्न इंडिया ने इस बार काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है, जिसमें 98 जो बच्चे 98% जो बच्चे हैं उनके पास टेक्स्ट बुक्स अवेलेबल हैं in the states of West Bengal, Nagaland and Assam. इस सर्वे ने कई सारी चीज़ें और हाईलाइट की हैं, जैसे कि हर तीन रूरल चिल्ड्रन यानी कि तीन ग्रामीण बच्चों में से एक इन्वॉल्व नहीं हुए हैं in learning activity at all, यानी कि तीन बच्चों में से एक बच्चे के पास बिल्कुल भी एक्सेस नहीं है टू लर्निंग, ना उन्होंने कभी कोई लर्निंग एक्टिविटी में इन्वॉल्वमेंट दिखाई है। इसके अलावा तीन परसेंट ऑफ रूरल चिल्ड्रन जिनकी आयु है छः से दस वर्ष, वो अभी तक उन्होंने इस वर्ष स्कूल में दाखिला नहीं लिया है एज पर दिस रिपोर्ट। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तीसरा सवाल, foundation day of Kerala, Haryana, Punjab, Madhya Pradesh, Chhattisgarh, Karnataka, Andhra Pradesh और तमिलनाडु किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है? पांच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए the answer is A first November. पहली नवंबर को केरल, हरियाणा, पंजाब, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु का स्थापना दिवस मनाया जाता है। चलिए जानते हैं डिटेल्स। तो पहली नवंबर को कई सारे इंडियन स्टेट्स जिनमें केरला, हरियाणा, एमपी, छत्तीसगढ़, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु शामिल है, वो ऑब्जर्व करते हैं अपना फॉर्मेशन डे। और इसके साथ साथ कई सारी यूनियन टेरिटरीज जैसे कि दिल्ली, चंडीगढ़, पुडुचेरी, लक्षद्वीप एंड अंडमान एंड निकोबार को इसी दिन उनका दर्जा दिया गया था ऑफ द यूनियन टेरिटरीज। तो चलिए जान लेते हैं, और ये जितने भी राज्य हैं ये अपने यूनिक कल्चर और डेमोग्राफी के लिए जाने जाते हैं। तो चलिए जानते हैं कौन-कौन से वर्ष इनका निर्माण हुआ था। तो आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और केरला की फॉर्मेशन डे है फर्स्ट नवंबर 1956। छत्तीसगढ़ का निर्माण हुआ था पहली नवंबर 2000 में। Karnataka was formed on 1st November 1956 and Haryana and Punjab were formed on 1st November 1966. तो आप ईयर्स में कंफ्यूज मत हो जाइएगा। इसमें जो चार स्टेट्स हैं उनकी फॉर्मेशन डे सेलिब्रेट की जाती है इन द ईयर 1956। दो स्टेट्स की सेलिब्रेट की जाती है और 1966 एंड एक स्टेट यानी कि जो है छत्तीसगढ़, उसका फाउंडेशन डे मनाया जाता है फर्स्ट नवंबर 2000 में, यानी कि उसका निर्माण हुआ था इन द ईयर 2000। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। चौथा सवाल, हाल ही में निम्नलिखित में से किसने ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का एक एयर लॉन्च संस्करण परीक्षण किया है? पांच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए the answer is B, Indian Air Force. तो इंडियन एयरफोर्स ने हाल ही में एक air launch version of BrahMos supersonic cruise missile का टेस्ट फायरिंग किया है। चलिए जानते हैं डिटेल्स।
तो इंडियन एयरफोर्स ने 30 अक्टूबर 2020 को सक्सेसफुली परीक्षण किया है एक एयर लॉन्च वर्जन को of the BrahMos supersonic cruise missile. ये जो क्रूज मिसाइल है ये टेस्ट फायर की गई थी from the Sukhoi fighter aircraft in the Bay of Bengal और इसे पंजाब के बेस से फायरिंग की गई है। तो ये जो मिसाइल है ये सक्सेसफुली हिट की है एक सिंकिंग शिप को विथ पिन पॉइंट एक्यूरेसी। और इसके साथ साथ इंडियन एयरफोर्स ने अब इसे इंटीग्रेट कर लिया है, यानी कि जो ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है उसे इंटीग्रेट किया है विथ 40 सुखोई फाइटर जेट्स। और ये किया गया है ताकि जो हमारी इंडियन एयरफोर्स है उनको बोल्स्टर किया जा सके और उनकी जो ओवरऑल कॉम्बैट कैपेबिलिटी है उसे और ज़्यादा मजबूत बनाया जा सके। और ये किया गया है because भारत में चाइना को लेके कई सारा टेंशन्स चल रहा है और क्योंकि ईस्टर्न लद्दाख में चाइना और लद्दाख के चाइना और भारत के बीच में मुठभेड़ हो चुके हैं, तो उस स्टैंड ऑफ सिचुएशन को अपने कंट्रोल में लाने के लिए भारत ने ये टेस्ट फायरिंग की है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। पांचवा सवाल, उस सुपर आंधी का नाम बताइए जिसने हाल ही में फिलीपींस पर प्रहार किया है। पांच ऑप्शन है हमारे पास, तो चलिए the answer is D Goni. Goni एक सुपर टाइफून है जिसने फिलीपींस को हाल ही में हिट किया है। तो चलिए बात कर लेते हैं सुपर टाइफून का मतलब क्या होता है। तो जो भी, जस्ट अ मिनट, जो भी ट्रॉपिकल साइक्लोन होता है और जिनकी जो गति होती है यानी कि स्पीड होती है मोर देन 74 माइल्स पर आवर, उसे टाइफून कहा जाता है। चलिए जानते हैं डिटेल्स। तो एक पावरफुल सुपर टाइफून ने ईस्टर्न फिलीपींस में हाल ही में प्रहार किया है with ferocious wind on 1 November 2020। तो टाइफून गोनी ने हिट किया है इस आइलैंड प्रोविंस को ऑफ कैटनडुअन्स एट डॉन, यानी कि एकदम सुबह सुबह। और उसके साथ साथ उनकी जो विंड्स थी वो थी 225 किलोमीटर यानी कि 140 माइल्स पर आवर। और उसके साथ साथ जो गस्ट थे वो थे 280 किलोमीटर पर आवर यानी कि 174 मीटर पर आवर। और इसके साथ साथ अब वो वेस्ट की ओर बढ़ रहा था towards the densely populated regions including Manila. तो फिलीपींस का कैपिटल है मनीला, अब वो उसकी ओर बढ़ रहा था। तो चलिए अब बात कर लेते हैं कि रिसेंटली 2020 में कौन कौन से साइक्लोन्स और टाइफून्स आए हैं। तो ट्रॉपिकल स्टॉर्म क्रिस्टोबाल ने हिट किया है लुजियाना और मिसिसिपी कोस्ट को in the US. Tropical storm Amanda ने हिट किया है एल साल्वाडोर एंड गुआतेमाला को। साइक्लोन निसर्गा ने हिट किया है Maharashtra and Gujarat in India. Cyclone Amphan ने कहर बरसाया था in the states of West Bengal and Orissa. Cyclone Maha form हुआ था इन दी अरेबियन सी और उसने क्रॉस किया था लक्षद्वीप को। Cyclonic storm Bulbul came in Bangladesh and West Bengal. और साइक्लोन क्यार आया था इन साउथ गुजरात, सौराष्ट्र और ये होवर कर रहा था ओवर दी अरेबियन सी। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। छठा सवाल, प्रदीप श्रीवास्तव द्वारा विश्व की पहली साइंस टून पुस्तक बाय बाय कोरोना किसने जारी की है? पांच ऑप्शन है हमारे पास, तो चलिए the answer is C Anandiben Patel. Anandiben Patel ने रिलीज की है ये किताब, सॉरी रिलीज की है दुनिया की पहली साइंस टून बुक जिसका नाम है बाय बाय कोरोना। चलिए जानते हैं डिटेल्स। बाय बाय कोरोना दुनिया की पहली साइंस टून बुक है और जो की गई है by science toonist doctor Pradeep Srivastava, जो कि पूर्व सीनियर प्रिंसिपल साइंटिस्ट रह चुके हैं at C S I R Central Drug Research Institute Lucknow, और इसे रिलीज़ किया गया है बाय आनंदीबेन पटेल जो कि हैं गवर्नर ऑफ गुजरात ऑफ उत्तर प्रदेश। तो ये जो बाय बाय कोरोना है ये एक पर्सपेक्टिव इंसाइट ऑफर करता है कि जो ये कोविड नाइन्टीन ये जो बीमारी है इसकी क्या क्या इंट्रिकेसीज है। इसका मकसद यही है कि लोगों को नहीं डराए बट उनको लॉजिक के साथ समझाएं कि एक्चुअली इस बीमारी में होता क्या है, कैसे हम इसे अपने तरीके से बचाव कर सकते हैं, क्या क्या हम प्रिकॉशंस ले सकते हैं, घरेलू नुस्खे अपना सकते हैं और कैसे खुद को बेहतर रख सकते हैं। तो मेनली इसका पर्पस यही है कि लोगों को अवेयर कराया जाए, ना कि उन्हें डराया जाए। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। सातवां सवाल, इनमें से किस फिल्म ने चौदहवें एशिया फिल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ ओरिजिनल स्कोर जीता है? पांच ऑप्शन है हमारे पास, तो चलिए the answer is E Gully Boy. Gully Boy ने बेस्ट ओरिजिनल स्कोर जीता है at the fourteenth Asian Film Awards. चलिए जानते हैं डिटेल्स। तो फोर्टीन्थ एशियन फिल्म अवार्ड्स यानी कि ए एफ ए फोर्टीन की घोषणा की गई थी 28 अक्टूबर 2020 को virtually by the Asian Film Awards Academy यानी कि ए एफ ए ए। और ये जो मूवी है जिसमें स्टारिंग की है रणवीर सिंह एंड आलिया भट्ट ने, इन्होंने जीता है best original score at the event. तो चलिए जान लेते हैं बाकी अवार्ड्स कौन-कौन लेके गए हैं। तो बेस्ट फिल्म का अवार्ड दिया गया है पैरासाइट मूवी को जो कि है South Korea based. Best director का अवार्ड दिया गया है Wang Xiaoshuai for So Long My Son from China. Best actor का खिताब दिया गया है to Lee Byung Hun for The Man Standing Next from South Korea. और बेस्ट एक्ट्रेस का खिताब जीता है जो डोंगयू ने for Better Days from China. चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। आठवां सवाल, प्रत्येक वर्ष विश्व नगर दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? पांच ऑप्शन है हमारे पास, तो चलिए the answer is B thirty first October. Thirty first October को मनाया जाता है वर्ल्ड सिटीज डे। चलिए जानते हैं डिटेल्स।
तो यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली ने डेजिग्नेट किया है थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को as the world cities day और इस वर्ष का उनका थीम है valuing our communities and cities. तो ये दिन सेलिब्रेट इसलिए किया जाता है ताकि प्रमोट किया जा सके इंटरनेशनल कम्युनिटी में और उसके साथ साथ उनके जो इंटरेस्ट है in global urbanisation, push forward cooperation among other countries और उसके साथ साथ in meeting opportunities and addressing challenges कि क्या क्या चैलेंजेस हैं अर्बनाइजेशन के और वो कैसे कंट्रीब्यूट कर सकते हैं towards sustainable urban development around the world. चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नौवां सवाल, world vegan day is celebrated every year on which day? पाँच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए the answer is A first November. First November को विश्व शाकाहारी दिवस हर साल मनाया जाता है। चलिए जानते हैं डिटेल्स। तो मैं आपको बता देती हूँ वेजिटेरियनिज्म और वीगनिज्म में काफ़ी फ़र्क है। चलिए जानते हैं डिटेल्स। तो वर्ल्ड वीगन डे एक एनुअल इवेंट है जो हर साल सेलिब्रेट किया जाता है by vegans all around the world on first November. तो वीगनिज्म के कई सारे बेनिफिट्स हैं for human and for natural environment और ये वो सेलिब्रेट करते हैं कई सारी एक्टिविटीज़ के माध्यम से, जैसे कि वो स्टॉल्स वगैरह लगाते हैं, पॉटलक्स होस्ट करते हैं और उसके साथ साथ मेमोरियल ट्रीज़ को प्लांट करते हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। दसवां सवाल, किस क्रिकेट अंपायर ने हाल ही में ऑन फील्ड अंपायर के रूप में सबसे अधिक एक दिवसीय मैचों के रूडी कोर्टजन के रिकॉर्ड को तोड़ा है? पाँच ऑप्शन है हमारे पास। तो चलिए the answer is C Aleem Dar. Aleem Dar ने तोड़ा है रिकॉर्ड ऑफ रूडी कोर्टजन। चलिए जानते हैं डिटेल्स। तो अलीम दर ने फर्स्ट नवंबर को रिकॉर्ड तोड़ा है for the most ODIs as an on field umpire और ये उनका 210वां मैच था in the series second match between Pakistan and Zimbabwe. तो बावन वर्षीय हैं अलीम दर फ्रॉम पाकिस्तान और उन्होंने साउथ अफ्रीकन के रूडी कोर्टजन का रिकॉर्ड तोड़ा है of officiating in the most ODIs यानी कि वन डे इंटरनेशनल्स। इसके अलावा अलीम दर ने रिकॉर्ड रखा है of umpiring in the most test matches यानी कि टेस्ट मैचेस में सबसे ज़्यादा एम्पायरिंग करने का रिकॉर्ड भी उनके पास है और ये उन्होंने अचीव किया था जब उन्होंने ऑफिशिएट किया था अपने 132वें मैच पिछले वर्ष जो कि हो रहे थे तब ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में इन पर्थ इन दिसंबर। चलिए with this we come to the end of today's class. I hope आपको ये वीडियो पसंद आया हो। अगर ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल ambitious Baba को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। इसके अलावा कोई भी कंप्लेंट्स हो, कोई भी सजेशंस हो तो हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you friends, that's all for today and have a great day.